सो गाइस, अगर आपने बाज़ार में dahi phulki खाई होंगी तो आप सभी जानते ही होंगे dahi phulki का स्वाद इतना ज़्यादा टेस्टी होता है कि आपका बार बार खाने का मन करता है। तो आखिर बाज़ार वाले इस dahi phulki में क्या स्पेशल चीज़ें मिलाते हैं जिससे कि इसका टेस्ट इतना ज़्यादा बढ़ जाता है? अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे ये रेसिपी और बताएंगे आपको dahi phulki banane का सही तरीका। तो जाइए जानते हैं किस तरह से dahi phulki बनाई जाती है। अगर आप भी मुलायम फुल्की बनाना चाहते हैं तो हम आपके साथ एक सीक्रेट तरीका भी शेयर करेंगे। तो सबसे पहले हमें लेना होगा एक कटोरी बेसन। इसके साथ ही हमने थोड़ी सी हरे धनिए की पत्तियाँ ली हैं और हमने चुटकी भर सोडा और चुटकी भर नमक लिया है। तो चलिए अब हम इन सभी चीज़ों को आपस में मिलाएंगे। तो चलिए हम इसे मिक्स करेंगे और मिक्स करने के साथ ही इसमें हमें थोड़ा सा पानी मिलाना होगा और इसका पेस्ट हमें बना लेना होगा। तो चलिए हम फटाफट से इसका अच्छी तरीके से पेस्ट बना देते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं बेसन का पेस्ट बन चुका है।
अब यहाँ पर
हमने लिया है आधा किलो दही। दही बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है इसलिए हमें इसे थोड़ा सा पतला भी करना होता है। तो चलिए हम फटाफट से चम्मच की मदद से इसे अच्छी तरीके से फेंट लेते हैं। तो हमने दही को अच्छी तरीके से फेंट लिया है। अब हमें इसमें डालनी होगी चटनी। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच लहसुन की चटनी डाल दी है। चलिए अब हम इसे दोबारा से अच्छी तरीके से फेंट लेते हैं। अब जैसे कि हम इसे फेंटेंगे तो आप देखेंगे दही का कलर चेंज हो चुका है। अब यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। तो हमने इसमें नमक डाल दिया है। अब इसे दोबारा से फेंटना होगा। तो जैसे कि आप देखेंगे दही बहुत ज़्यादा गाढ़ा है तो हमने इसमें थोड़ा सा पानी भी मिक्स कर दिया है। अब हम इसे दोबारा से फेंटेंगे और दही अब पतला हो चुका है, यानी कि अब हम इसमें फुल्की डाल सकते हैं। तो यहाँ पर दही हमारा तैयार है। अब हमने एक कढ़ाई को रख दिया है गैस चूल्हे पर और इसमें हमें थोड़ा सा ऑयल डालना होगा। तो यहाँ पर हमने ऑयल डाल दिया है। अब हम इसे गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। ऑयल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब हम बनाएंगे फुल्की। तो फुल्की बनाने का तो तरीका आपको पता ही होगा, बहुत ही सिंपल होता है। सिर्फ बेसन उठाकर हमें ऑयल में हल्के हल्के हाथ से डाल देना होता है। तो यहाँ पर हमारी फुल्की अच्छी तरीके से सिक रही हैं। तो ध्यान रखें आपको आंच थोड़ी हल्की रखनी है चूल्हे की, ताकि आपकी फुल्की ना जलें। जब ये एक साइड से अच्छी तरीके से सिक जाती हैं तो आपको इनको पलट देना होगा। इसके बाद जैसे कि ये ब्राउन जब तक ना हो जाएं आपको इनको ऑयल से बाहर नहीं निकालना है। तो यहाँ पर थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि हमने आंच को बहुत ज़्यादा हल्का कर रखा है ताकि ये अच्छी तरीके से सिकें। फुल्की का कलर ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। अब हम आपको फुल्की को मुलायम करने का तरीका बताते हैं। तो आपको पानी में चुटकी भर नमक डालना होगा और पाँच या दस मिनट के लिए सभी फुल्कियों को इसमें ऐसे ही छोड़ देना होगा। तो चलिए हम फुल्की को ऐसे ही छोड़ देते हैं। अब जैसे कि आप देखेंगे ऑयल गर्म है तो हमने इसमें थोड़ा सा जीरा डाल दिया है क्योंकि हमें इसमें तड़का भी लगाना है। अब हमें करना क्या होगा, इन फुल्कियों को पाँच या दस मिनट के बाद निकालना होगा और इसका पानी अच्छी तरीके से बाहर निकाल देना होगा। तो हम हाथ की मदद से इसका पानी बाहर निकाल देंगे और दही में इन सभी फुल्कियों को डाल देंगे। तो चलिए हम फटाफट से सभी फुल्कियों को पानी से निकाल कर दही में डाल देते हैं। अब हमने यहाँ पर थोड़े हरे धनिए के पत्तियाँ ली हैं। अब हम इनको बारीक बारीक काट के दही में डाल देंगे। तो हमने हरे धनिए के पत्तियों को दही में डाल दिया है। अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे।
अब हम इसमें जो हमने तड़का लगाना है जीरे का, वो हमें तड़का लगा देना होगा। तो जैसे कि आप देखेंगे हमने तड़का लगा दिया है। तो बस दोस्तों हमारी dahi phulki बनकर तैयार है। तो इस तरीके से आप बाज़ार जैसी dahi phulki अपने घर पर तैयार कर सकते हैं। तो ये सबसे आसान तरीका है dahi phulki बनाने का। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप नीचे कमेंट्स करके हमें ज़रूर बता सकते हैं। आने वाली वीडियो में हम आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस अपलोड करेंगे। तो अगर आप ऐसी तरीके की रेसिपी की वीडियोस रोज़ाना प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you for watching.